Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। Friends, आज हम इस video में जानेंगे CCTC commercial cum ticket clerk के बारे में। कमर्शियल कम ticket clerk कौन होता है, इसका वर्क क्या रहता है, एलिजिबिलिटी क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, salary क्या मिलती है, सारी जानकारी इस video में दूंगी। या हम कहें अगर आप railway में जो, अ, railway में जो ticket counter होता है वहाँ पर जो टिकट इशू करते हैं, अगर आप वो जॉब लेना चाहते हैं तो आप कैसे ये जॉब ले सकते हैं, पूरी प्रोसेस मैं आपको इस video में दूंगी। Video को एंड तक जरूर देखिएगा, लेकिन video स्टार्ट करने से पहले अगर आप channel पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको notification टाइम से मिल सकेगा। चलिए अब हम video स्टार्ट करते हैं। और जैसा कि मैंने बताया, आज हम बात करेंगे कमर्शियल कम ticket clerk के बारे में, या आप कैसे बन सकते हैं टिकट काउंटर की जो जॉब रहती है वो आप कैसे ले सकते हैं। सो, सबसे पहले हम देखेंगे एलिजिबिलिटी क्या रहती है। कमर्शियल कम ticket clerk के लिए एलिजिबिलिटी क्या रखी गई है। तो क्वालिफिकेशन में मिनिमम 12th पास, कम से कम आपका 12th पास होना जरूरी है 50% मार्क्स के साथ। 50% मार्क्स से आपने किसी भी स्ट्रीम में 12th पास कर लिया है तो आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। एज लिमिट जनरल कैटेगरीज के लिए 18 से 30 साल, ओबीसी कैंडिडेट के लिए 33, एससी एसटी कैंडिडेट के लिए 35 ईयर रहती है। इसके आगे अब हम देखेंगे कि इसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहता है। सिलेक्शन के लिए आप railway रिक्रूटमेंट बोर्ड एनटीपीसी के लिए यहाँ पर वैकेंसीज निकलती हैं, सो आप ऑफिशियल साइट पर जाकर के आवेदन कर सकते हैं। इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो C B T one, C B T two रहता है, computer based test 1 and 2। उसके बाद आप ये दोनों क्लियर कर लेते हैं तो आपको मेडिकल होगा। मेडिकल में आपकी आईसाइट चेक की जाती है। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। C B T 1 and C B T 2 में आपसे जो क्वेश्चन किए जाते हैं वो general awareness, reasoning, general intelligence and mathematics के रहते हैं। सो, ये एक सब्जेक्ट्स या टॉपिक्स आपको अपने क्लियर करने होंगे अगर आप, अ, कमर्शियल कम ticket clerk बनना चाहते हैं। वर्क क्या रहता है या जॉब profile क्या है। अगर आप, अ, सीसीटीसी बनते हैं तो उसमें आपका बुकिंग ऑफिस या गुड्स ऑफिस या पार्सल ऑफिस, टिकट चेकिंग या रिजर्वेशन पर रहते हैं, आप इस तरह से इसमें जॉब ले सकते हैं। तो यहाँ पर आपका जो वर्क है वो टिकट इशू करना, सीआरएस एंड यूटीएस दोनों तरह से। CRS means computer reservation system and UTS means unreserved ticketing system. इसके अलावा अगर आपका गुड्स ऑफिस या पार्सल ऑफिस में वर्क रहता है तो यहाँ पर आपका लोडिंग, अनलोडिंग, बुकिंग या जो, अ, सामान है, जो गुड्स हैं, उनका वेट मेजरमेंट करना, रेवेन्यू कलेक्ट करना, साथ में टिकट चेकिंग या रिजर्वेशन पर भी लगता है। जो भी स्टेशन पर रहते हैं, ये जॉब आपकी स्टेशन पर रहती है। जो भी, अ, बिना टिकट के, विदाउट टिकट जो, अ, पैसेंजर रहते हैं स्टेशन पर हैं, उन पर फाइन लगाना, अ, इस तरह से ये वर्क रहता है। सो, आपका जो भी सीसीटीसी अगर आप बनते हैं तो इस तरह से आपका जॉब profile रहता है। चार तरह से आप यहाँ पर आपको जॉब करनी पड़ सकती है।
नेक्स्ट अब हम देखेंगे प्रमोशंस। प्रमोशंस क्या रहते हैं, कितने ले सकते हैं आप। तो यहाँ पर पहले आपका जो भर्ती की जा रही है कमर्शियल कम ticket clerk पर रहेंगे, उसके तीन से चार साल का ही ड्यूरेशन यहाँ पर रहता है प्रमोशन में। उसके बाद आप senior commercial cum ticket clerk and then chief commercial cum ticket clerk और उसके बाद असिस्टेंट स्टेशन मास्टर तक आप बन सकते हैं। तीन से चार साल, पाँच साल तक का यहाँ पर टाइमिंग लगता है। सैलरी अगर हम देखें तो यहाँ पर सीसीटीसी की जो सैलरी है बेसिक पे इक्कीस हज़ार सात सौ है एंड ग्रॉस सैलरी यहाँ पर जो भी अलाउंसेस रहते हैं, सारे जो भी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाती है रेलवे कर्मचारियों के लिए, वो सारी अगर हम इसमें इंक्लूड करें तो तीस हज़ार समथिंग, तीस हज़ार, बत्तीस हज़ार या पैंतीस हज़ार, ये आपका जो भी पोस्टिंग प्लेस है, आप जहाँ पे पोस्टेड हैं उस पर भी डिपेंड करेगा। सो बेसिक पे इक्कीस हज़ार एंड ग्रॉस सैलरी यहाँ पर तीस हज़ार रहेगी। ओके friends, तो ये थी जानकारी इस पोस्ट के बारे में या जॉब के बारे में। मुझे कमेंट किया गया था और पूछा गया था कि रेलवे स्टेशन पर जो काउंटर होता है, टिकट काउंटर, वहाँ पर जॉब कैसे ले सकते हैं। सो I hope मैंने आपको ये पूरा एक्सप्लेन कर दिया है और अब आप अच्छे से आपको समझ आ गया होगा कि किस तरह से आपको ये जॉब अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको कैसे आवेदन करना होगा, क्या आपको सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, किस तरह से आपको अपनी तैयारी करनी होगी, कौन-कौन से सब्जेक्ट, सैलरी क्या रहेगी, पूरी प्रोसेस मैंने आपको इस video में एक्सप्लेन की है। I hope आपको ये video पसंद आया हो, हेल्पफुल रहा हो। अगर video आपको पसंद आया है या हेल्पफुल रहा है तो video को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.